जैसा कि आप जानते हैं, जब से एनईपी 2020 आई है तब से टीचर Education की तरफ लोगों का ध्यान गया है। सरकार ने ये अनाउंसमेंट भी की है कि हर स्टेट में डेडिकेटेड टीचर Education के लिए एक यूनिवर्सिटी खोली जाएगी। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हर स्टेट में अगर B.Ed डिपार्टमेंट, एमएड डिपार्टमेंट या एमए Education या और टीचर ट्रेनिंग के courses जाएंगे और उसके लिए स्पेशल यूनिवर्सिटी खोली जाएगी तो वैकेंसी भी ज़्यादा होगी। और प्राइवेट College B.Ed के ऑलरेडी आप जानते हैं काफ़ी संख्या में है। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम B.Ed College में assistant professor बन सकते हैं, क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या एक्सपीरियंस चाहिए, कौन सा टेस्ट हमें पास करना पड़ेगा और सैलरी स्केल कितना रहता है, ये सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को ध्यान से देखें। चलिए शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो सबसे पहले तो आपको पता है, अगर आपको B.Ed College में पढ़ाना है तो उसकी मिनिमम क्वालिफिकेशन पे आए तो B.Ed से शुरू करते हैं। आपको B.Ed करनी पड़ेगी या फिर आप बीएलएड भी कर सकते हैं। B.Ed, बीएलएड इंटीग्रेटेड कोई भी प्रोग्राम टीचर Education का जो है B.Ed लेवल का, ग्रेजुएशन लेवल का, वो आप कर सकते हैं, पहला काम। उसके बाद दूसरा आपको रिक्वायर्ड है एक मास्टर डिग्री Education में, जिसे या तो आप एमए Education कहिए या आप एमएड कर सकते हैं। बहुत सारे बच्चों के मन में ये डाउट रहता है कि आप दोनों बराबर हैं, क्या दोनों के वैल्यू इक्वल है? तो बिल्कुल इक्वल है, आप इसमें कोई चिंता ना करें। आप एमए Education या एमएड करेंगे दूसरे नंबर पे। और तीसरा इसके लिए मस्ट है, आप एक एमए करेंगे अपने सब्जेक्ट में, जो आपने टीचिंग सब्जेक्ट लिया था B.Ed में। B.Ed में आपको दो टीचिंग सब्जेक्ट लेने पड़ते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैंने लिया था हिंदी और एसएसटी, तो मैं किसी एक टीचिंग सब्जेक्ट में एमए करूंगा, एमए हिंदी या एमए एसएसटी। अगर मैं इसका टाइम पीरियड देखूं तो B.Ed दो साल की है, एमएड दो साल की है और ये आपकी एमए भी दो साल की है। तो इस हिसाब से आपको छह साल लगते। लेकिन अब एक नया रूल आ गया कि आप दो डिग्री साथ में कर सकते हैं, तो उसका आप फायदा उठा सकते हैं। आप ये दोनों काम साथ में कर सकते हैं या फिर आप ये B.Ed और ये एमए ये दोनों साथ में कर सकते हैं, तो आपके दो साल बच जाएंगे। आप B.Ed और एमएड साथ में नहीं कर सकते। उसका रीजन क्या है, क्योंकि एमएड के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन B.Ed होती है, पर आप B.Ed के साथ एमए कर सकते हैं अपने सब्जेक्ट में, या फिर आप एमए एमएड में हैं तो आप एक एमए अपने सब्जेक्ट में साथ के साथ कर लीजिए। तो ये तो हो गई डिग्री, मिनिमम डिग्री ये हो गई आपकी। क्या हुई, B.Ed, एक एमए आपकी सब्जेक्ट में, एक मास्टर डिग्री आपकी Education में, जिसे या तो एमए Education या फिर एमएड, कोई भी आप एक कर लीजिए। अब इसके बाद आपको टेस्ट कौन सा पास करना है, आपको करना है ugc net। कौन से सब्जेक्ट में, Education में।
नाइन नंबर पे इसका कोड है। तो आप ugc net Education करेंगे तो अब आपने ये डिग्री की, उसके साथ आपका ugc net Education subject में है, तो अब आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन हो गई पूरी। अब आप B.Ed डिपार्टमेंट में assistant professor के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे ध्यान देने की बात क्या है, अगर आप ये B.Ed या एमएड हटा दें यहाँ से, आपने B.Ed की या फिर आपने B.Ed भी नहीं की, आपने एमए की अपने सब्जेक्ट में, वो कोई भी आपका सब्जेक्ट है, तो वहां अगर आपको अपने सब्जेक्ट में जाके assistant professor बनना है तो आपको एमएड की जरूरत नहीं पड़ती। अगर आपको B.Ed college में पढ़ाना है तो आपके लिए मस्ट है ये वाली क्वालिफिकेशन, या तो आप एमए करें Education में या फिर आप एमएड करें। तो ये हो गई। इसके बाद एक्सपीरियंस कितना चाहिए, तो assistant professor के लिए आपका जो एक्सपीरियंस आपको चाहिए वो जीरो, कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं होता। आपके पास ये डिग्री साथ में NET है तो आप B.Ed college में assistant professor बन सकते हैं। अब आपका दूसरा सवाल आए कि आपने ये तो पूरा कर लिया तीनों, लेकिन आपका NET नहीं हुआ, तो क्या आपके लिए कोई रास्ता खुला है? बिल्कुल, आप डीएलएड के college में assistant professor बन सकते हैं, आप डीपीएससी में बन सकते हैं, यानी डिप्लोमा लेवल के जो भी टीचर के Education के प्रोग्राम चलते हैं आप वहां पर assistant professor बन सकते हैं। लेकिन अगर आपको B.Ed में बनना है तो आपके लिए NET होना जरूरी है Education में। अब सैलरी स्केल क्या है? सरकारी सैलरी स्केल तो जो भी आपका assistant professor का है आपको वो मिलेगा, लेकिन प्राइवेट में डिपेंड करेगा college to college. स्टार्टिंग आपकी 35 से होके आपकी 70 तक भी जा सकती है, कोई इसका कोई एक फिक्स क्राइटेरिया नहीं है। ये private sector self finance college के ऊपर डिपेंड करता है कि उनका सैलरी स्ट्रक्चर क्या है। अब अपॉर्चुनिटी कितनी है इसके अंदर, क्या आपको ये करना बेनिफिट है, आपको फायदा है? तो मैं आपको दो चीजें बताऊंगा। पहली तो ये कि प्राइवेट सेक्टर में B.Ed college आपको हर स्टेट में मिलेंगे। इवन दिल्ली जैसे छोटे सी जगह पर भी आपको 18-19 B.Ed college है जो प्राइवेट है, सेल्फ फाइनेंस है। तो और जगह की तो बात ही छोड़ दीजिए आप, बहुत सारे आपको कॉलेजेस मिलेंगे तो वहां तो आप जा ही सकते हैं। इसके अलावा अभी भी बहुत सारी सरकारी यूनिवर्सिटीज के अंदर B.Ed डिपार्टमेंट चलता है, टीचर Education डिपार्टमेंट चलता है। लेकिन अब एक एनईपी की नई घोषणा हुई है कि हर स्टेट को ज्यादा से ज्यादा टीचर Education पर फोकस करना है, तो उसकी वजह से क्या होगा, टीचर Education यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी अलग से, जो कि दिल्ली में बनी भी है, दिल्ली टीचर यूनिवर्सिटी। तो वैसे अगर बन गई तो आपको वहां पर बहुत ज्यादा मौका मिलेगा अपने स्किल दिखाने का, नौकरी पाने का, क्योंकि वहां पर कोई यूनिवर्सिटी अगर डेडिकेटेड किसी एक सब्जेक्ट के लिए बनती है तो वहां पर 100-200 पोस्ट नहीं, वो नहीं आएंगे, बच्चों को नहीं लेंगे, कम से कम 3-4 हजार का वहां पे आप मान के चलिए इनटेक होगा। अगर इतना इनटेक होगा तो उसी हिसाब से वैकेंसी भी आएगी। तो अगर मैं आपको समराइज करके बताऊं, आज का टाइम काफ़ी अच्छा है टीचर Education में एंटर करने के लिए। तो अगर आपकी क्वालिफिकेशन अभी अधूरी है किसी भी लेवल पे तो आप उसे पूरी कर लीजिए। B.Ed की है तो एमएड कर लीजिए, साथ में सब्जेक्ट की एमए कर लीजिए, तो आपको दोनों फायदे मिल जाएंगे।
आप पीजीटी बन सकते हैं अपने सब्जेक्ट के एमए के साथ, और एमएड आपने कर ली तो आप B.Ed college में assistant professor की मिनिमम क्वालिफिकेशन पूरी कर लेंगे, और उसके साथ आपने NET कर लिया तो आप पूरी क्वालिफिकेशन आपकी कंप्लीट हो गई। और अगर NET नहीं भी हो पाया तो भी डीएलएड में, डीपीएससी में, इन कोर्सेज में आपके पढ़ाने के चांसेस बने रहेंगे। तो दोस्तों आज हमने बात की कैसे हम assistant professor बन सकते हैं स्पेशली B.Ed college में, Education college में। तो अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। आप किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं वो भी बताएं, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर ले। Thank you very much.